Problem No. 78 को देखो 78 यह कह रहा If both the speed and radius of the circular path of a body are doubled आपके पास एक circular path है उसमें radius और आपने radius और किसको? radius और speed को आपने डबल कर दिया तो आपसे बहारा How will the centripetal acceleration change? तो centripetal acceleration पर क्या फर्क पड़ेगा? तो आपको पता है centripetal acceleration का जो formula होता है वो v square upon r होता आप लिख सकते हैं centripetal acceleration जो होता है वो क्या होता है? v square upon r इसको आप a कह दो अब आपसे a dash क्या हो जाएगा? आपसे कहारा है कि velocity को डबल कर दिया तो यह हो जाएगा 2v इसका square और radius भी आपने डबल कर दि 2r कर दि तो क्या फर्क पड़ेगा? नए centripetal acceleration पर यह हो जाएगा 4v square और यह हो जाएगा 2r 2 से काड़ों को तो 2 times कर जाएगा यह हो जाएगा 2v square upon r इसको आप ऐसक ऐसक तो a dash is equal to 2 एंसे रहेगा v square upon r की जाएगा a तो a dash is equal to हो जाएगा 2a मतलब नया centripetal acceleration जो होगा वो just double हो जाएगा पहले वाले का होप सो यह भी समझ मागे होगा तफ नहीं लगना चाहिए तैंक यू सो मच अगली problem में मुलाकात करते हैं